malaika arora के पिता ने दुनिया को अलविदा कह दिया है। मिली जानकारी के मुताबिक malaika arora के पिता ने अपने घर की छत से कूदकर अपनी जान दे दी है। पता चला है कि malaika के पिता की मौत हो गई है और फिलहाल शव को अस्पताल में रखा गया है। परिवार बुरी तरह से सदमे में है। बॉलीवुड एक्ट्रेस malaika arora पर दुखों का पहाड़ टूटा है। एक्ट्रेस के पिता Anil Arora की मौत हो गई है। malaika arora के पिता को लेकर खबर आ रही है कि उन्होंने अपने बांद्रा में मौजूद घर की तीसरी मंजिल से कूदकर आत्महत्या कर ली। माना जा रहा है कि ये पूरी घटना आज सुबह 9 बजे के करीब की है। एक्ट्रेस पुणे में थी। जैसे ही उन्हें ये शोकम खबर मिली वो अस्पताल के लिए रवाना हो गई। एक्ट्रेस के पिता के शव को अस्पताल में रखा गया है। जैसे ही ये खबर arbaaz khan को मिली वो परिवार के साथ मौके पर पहुंचे हैं। malaika के पिता के घर की दूरी सलमान खान के गैलेक्सी अपार्टमेंट से महज 5 मिनट की दूरी पर है। अभी तक आत्महत्या करने के पीछे की वजह साफ नहीं हो पाई है। arbaaz khan के साथ साथ मौके पर सीनियर इंस्पेक्टर मराठे और डीसीपी सहित वरिष्ठ अधिकारी भी पहुंचे हैं। बॉडी को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। इतना ही नहीं, अभी तक किसी तरह के सुसाइड नोट की बात भी सामने नहीं आई है। पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। मिली जानकारी के अनुसार Anil Arora पिछले साल बीमार हुए थे, जिसके बाद उन्हें अस्पताल में भर्ती करवाया गया था। वहीं माना यह भी जा रहे है कि पिछले कुछ वक्त भी Anil Arora लगातार बीमार चल रहे थे। Anil Arora की सुसाइड की खबर मिलते ही सितारे उनके घर पहुंच रहे हैं। malaika और उनके परिवार के लिए ये वक्त बहुत मुश्किल है। इस मुश्किल घड़ी में एक्ट्रेस के एक्स हस्बैंड arbaaz khan उनके साथ खड़े नजर आ रहे हैं। अरबाज मौके पर सबसे पहले पहुंचने वाले लोगों में से एक हैं। वो लगातार पुलिस से भी बातचीत कर रहे हैं। malaika arora के पिता Anil Arora पंजाबी हिंदू परिवार से थे। Anil Arora का परिवार बॉर्डर पर बसे फाजिलका जिले का रहने वाला था। अनिल ने भारतीय मर्चेंट नेवी में जॉब कर चुके हैं। फिलहाल इस वीडियो में इतना ही और ऐसी बॉलीवुड की खबरों के लिए हमारे YouTube channel को सब्सक्राइब जरूर करें।